हाँ तो भाई लोग कैसे उमीद है कि आप लोग यार बढ़ी आउंगे आपके लिए फियार नमबर वन के चल रही होगी तो देखो आज किस वीडियो हम बात करने वाले के जी अफ मूवी के बारे में इसके यार चेप्टर 1 के बारे हम बात करेंगे क्यो यार वो इंडिया में इतना पोपलर हुआ तब हम देख चुके हैं तो इसी पॉइंट के पर बात करेंगे क्या है रिजन क्यो लोग इसको यार बाहू वली से भी ज्यादा बड़ी मूवी मान रहे है और क्यो इसके यार इतने यार फैन फ्लोइंग हो गई है टाइम के आगे बढ़ते वढ़ते ही प्लस यार इस करेंगे मूवी के उपर फिर चलो stat करते अपनी वीडियो को इस इंट्रो के बाद तो अघ्लो अगर इसमें पहले बात करनें इसके स्टार कास्ट के बारे में उसके आपको देखने मैं थे यार उनके साथ देखने हो मिली थी आपको स्री निद्धी सेटी प्लस इंसे लगया राम चरंदर राजू और उनसे लग भी यार कुछ और भी अच्छे एक्टर देखो यार इस पर तोती ऐसे एक्टर है ना दिनकी यार फर्स्ट मूवी थी जिसमें पहला नाम आता है स्री निद्धी सेटी जिकाई क्योंके उन्होंने इस मूवी के लिए साथ मूवी पहले रियक्क कर दिया था सिर्फ इस मूवी के लिए तो यह पिस के बारे बातने नहीं बात करती है जिसको यार पूरे दुनिया पे राज करना है बच्छपन से उसे पावर लेना अपने हाथ में एक ब्रैंड बनना एक तरीके से उसे और स्टार्टिंग से उस करेक्टर पर फोकस करती है जिसका नामे रोकी और इसके बारे में हमें हमें मुवी के बीच में ही बता दियाता है कि यार वो आगे चलके बहुत बड़ा गैंश्टर बनेगा और बनता भी है वो पर फिर भी है एक बात निकल काती है जब अगर स्टोरी मीडियम है इसकी मीडियम से अगर प्लस भी बोलते हैं तब भी क्या रिजन की यार ओडियंस के बीच में इसके लिए है बहुत ज़्यदा हाइप क्रियेट हो गई क्या रिजन की समय इसकी दिवानी की सिर्च रड़के बोल रही है तो रिजन इसके पहले बात है इर इमोसन पाई जिस तरीके इसमें इमोसन डाले गए ना वो लाजबाब थे चाहे यार हमारे इमोसन यार रोकी भाई के लिए हो या पी रोकी का इमोसन यार उसकी मा के लिए हो यह सारी चीज़े बहुत यार अराम से करेंगे आपको बहुत जब पसंद आएंगी और खास तर पर जहां जहांए सब चीज़े दिखाई जाती है मूवी में जिस तरीके इमोसन की मा उसको बताती है वो सब चीज़े आपको बहुत ज़्यादा करने वाली है वहां पर यार ना चाहते हुए भी उस करेक्टर से आपको करेंशन बनाना पड़ जाता है अच्छा लगता है हमें और इसी वह समक्रेक्ट करते हैं साथ में जिस तरीके से उसके डायलोग डिलवरी जिस तरीके से बोलने का स्टाइल हर चीज बाई आउट स्टेंडिक और इसके लिए तारिफ करने पड़ेगी यस भाई है की जिस तरीके से उन्होंने अक्टिंग करी है इसमें लाजवाब उसको देखकर बाई क्या ही कहने मतलब एक तरीके से उन्होंने रोकी के करेक्टर को बिल्कुल जीया है और हमें बिल्कुल पहचाने नहीं पड़ता कि वह यस है मुवी को देखने से पहले नाम भी पता नहीं होगा और इस मुव्य को देखने के popula की बोल रहे हैं तो अगर भॉनिवूर्टके कर दे लगता है वो बंदा किसी चीज़ को पावर्फुल दिखाने में और एक एक्षन दिखाने में बहुत अंतर होता है एक बंदे के बोडी लेंग्वेसी आप पैचान सकते हो कि वो बंदा मतलब पावर्फुल है वो यह सब कर सकता है और आप अगर सोचो किसी भी करेक्टर ला सीनों या फिर लाश्ट ला सीनों हर जगह उस करेक्टर की अलगी पैचान मनती है उसके बाद देर इस पूरी मूवी के कलाइमेक्स भाइक कसम से आपने एक्सेप्ट नहीं किया होगा जिस तरीके से एर एसके करेक्टर को स्टार्टिं से दिखाए गया था जिसको एर देखके लग रहा था कि लाश्ट में बोजा कि आर काफी सारी लोगों से लड़ेंगे काफी सारी लोगों को मारेंगे पर इस मूवी ने साउट की मूवी का ट्रेंड या रही से चेंज कर दिया बंदा कुछ भी नहीं करता है चुपके सजाता है दिमाग लगाता है और एक चुटकी में खेल खतम, एक बार में गला काटता है, गलणा का और बात खतम कर देता है, वहीं से, पर अगर आप लोगों ने मूवी को देखा होगा, तो अप लोगों ने अंदर ज़र ज़र लगाया होगा, कि यहाँ बहुत लोगों के साथ लड़ेगा, पर ऐसा कुछ भी न सकता है, वहीं यार हमें सेक्रिड आप में यह देखने हों, मिलता है, कि वह बंदा अपना दिमाग कैसे यूज कर सकता है, और यहीं से यह मूवी यह बहुत पसंद आने लगती है, साथ में यह मूवी में जिस तरीके से कि स्टोरी को प्रेजेंट करते हैं, जो करते हैं और ऑच्छे तरीके से साथ मेर इसके स्काम करते हैं बढ़ वो भाई लाजबाब थे हर डियालोक से आपको कनेक्ट करेगा और सुनने के बाद आप खुद बोलना चाहोगे उसे और यही रिजन दे कि यार यह मुवियर यहूद के बीच में बहुत जाब पॉपलर हुई हर बंदा देखके आने के बाई डियालोक बोलना है स्टेटेस ल लग से और ईक बहुत बढ़ा टाइम होता है किसी भी एक्टर को इतनके दने के-लिया एक मुवी को उपर एक करली फजो कि इस मुवी को मिलाने के लिए उन्होंने कितना मेहनत का रहा है हर चीज को अच्छा दिखाने को उपर एक फैक्ट यह भी है कि इस मुवी का सेट जो है जब 50% शूटिंग हो गए थी उसके बाद खराब हो गया था बारिस के वैसे पर उसको फिर से दुबारा बनाए गया औ 20 की दसक में और उस इजाब से जिस तरके से लोकेशन को दिखाए गए वो भी हर काफी अच्छे थे एक्सन फाइट सिनियर काफी आगे तक के लगते हैं पर उनकी जो सिनोमेटर ग्राफी थी वो भी काफी अत्तक इंप्रेसिव थी और उसके बाद यह पूरी मुवी के जो सब्सक्राइब यह होना चाहिए अगर बैग्राउंड स्कोर अच्छा है तो ओडियंस के वीजिट में कनेक्शन वह अपना भी बना लेती है मुवी जिससे और ओडियंस काफी बार उससे सुनना चाहेगी और इस मुवी के बैग्राउंड स्कोर था ना उस ही जाब सब वो प्राइग्राउंड स्कोर इसके सिनमेटोग्राफी इसमें एक्टिंग यह सारी शीजे इस मुवी की स्टोरी को यार बावाल बना देती है और ओडियंस को वह 100% पसंद आती है मुवी की स्टोरी आद दो टैमनेल में चलती है लगभग और एक बंदा स्टोरी को प्रेजें बाकि यार सबसे जब अच्छा जो लगा इस पूरे मुवी का वो था मुझे इमोसन और वो मुझे अभी तक पसंद आते हैं जिस तरीके से रोकी के करेक्टर को लिखा गया है उसके यह मा की इमोसन के साथ वह बहुत ज़दा अच्छा है जिससे हर हर ओडियंस को बहुत ज रिजन क्या था उसका तो देख वार पहला रिजन था इस पूरे मुवी का वह बहुत ज़दा अच्छी है एक बार तो हर ओडियंस को देखनी चाहिए अगर आप लोग ने इस मुवी को देखा है तो फिर से जागे दुबारा से देखो यार और इंजोई करो मुवी का पार और बावाल मचा के जाएगी जिस दिन रहाएगी बहुत सा रिकॉर्ड तोडने वाली है और बहुत ज़दा ओडियंस को फिर से कनेक्ट करने वाली है हमें नहीं क्या सकते कि चैप्टर 2 ही बनेगा इसका 3-4 जो भी बन सकता है क्योंकि उन्होंने लास्ट चैप्टर तो न लाइक करना चैनल सपोर्ट करने के सब्सक्राइब करना कुछ बोलना जाकर नहीं दा सकते हो